अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल JK STUDY MATERIALS में। jkbose के जितने भी 12th class के स्टूडेंट्स हैं जिनको मैथमेटिक भी है, तो आज का वीडियो मैथ पर है कि आपने मैथ के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। जिन स्टूडेंट्स ने मैथ का भी कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया वो कैसे प्रिपेयर करें, जिन्हें प्रिपेयर किया भी है समझ नहीं आ रहा क्या करें, तो उनको भी यहाँ पर मैं बताऊंगा। एंड आपका जो नया सिलेबस है वो क्या रहने वाला है, डिलीटेड एक्सरसाइज कौन कौन सी है, एंड आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से पढ़ने हैं, एंड अगर अभी तक अच्छे से प्रिपेयर नहीं किया तो कहाँ से प्रिपेयर करें, लास्ट जो भी आपके डेज बचे हैं उनमें आप कैसे यूटिलाइज करें, कहाँ से आप पढ़ें। एंड आपका जो Paper Pattern है वो भी चेंज हुआ है। पहले आपको आउट ऑफ 100 पेपर आता था, अब आपको आउट ऑफ 80 आएगा। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हुई है, वो क्या रहने वाली, सब कुछ मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। आपने ये वीडियो एंड तक देखना है। देखो जितने भी 12th class के स्टूडेंट्स हैं जिनको मार्च अप्रैल में एग्जाम आने वाला है, पहले हम साउथ जोन की ही बात करें। हार्ड जोन के लिए भी यही सिस्टम रहने वाला है, बट साउथ जोन के यहाँ पर बच्चों को थोड़ा ही टाइम बचा हुआ है। अब लास्ट 15 डेज में कैसे प्रिपेयर करना है, उससे पहले मैं आपको पूरा यहाँ पर बताऊंगा कौन से आपके यूनिट्स हैं, उसमें से क्या डिलीट हुआ है, क्या पढ़ना है, सब कुछ मैं आपको यहाँ पर कितने मार्क्स का है सब कुछ यहाँ पर बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो यूनिट है पहला रिलेशन एंड फंक्शन और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये दोनों मिला के आपको 8 मार्क्स देंगे। जिसमें रिलेशन एंड फंक्शन की अगर बात करें, आपको जो एक्सरसाइज प्रिपेयर करनी है वो 1.1, 1.2 करनी है और आपको डिलीटेड में 1.3 और 1.4 है। ऐसे ही इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक में आपको एग्जांपल 1 और 2 देख लेना एंड एक्सरसाइज 2.1 देख लेना। अब यहाँ पर जो भी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, आप बोलोगे क्या हमने यहाँ पर जो थ्योरम्स होंगी उनको भी प्रिपेयर करना है, क्या हमारी जो एग्जांपल्स होंगी उनको भी प्रिपेयर करना है। देखो अगर आप देखना चाहो अच्छे तरीके से, आप पहले एग्जाम्पल देखा करो फिर एक्सरसाइज अच्छे तरीके से देखा करो। एंड एग्जाम्पल भी आपने वही प्रिपेयर करनी है जिसकी आपको एक्सरसाइज है। फॉर एग्जाम्पल 1.1 है तो इसकी एग्जाम्पल है तो पढ़नी है, 1.2 इसकी एग्जाम्पल या थ्योरम में पढ़नी है। अगर आपको 1.3 एग्जाम में है ही नहीं, 1.4 है ही नहीं, ना ही इनकी पीछे दी गई एग्जाम्पल पढ़नी है, ना ही इनकी थ्योरम पढ़नी है। जो एक्सरसाइज आपको नहीं होंगी उनका ना थ्योरम ना एग्जाम्पल पढ़ना होगा। तो ऐसे ही आपका इस यूनिट से बनेंगे 8 मार्क्स। फिर आपको मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट्स के 10 मार्क्स बनते हैं। तो मैट्रिसेस में आपने सभी एक्सरसाइजेस प्रिपेयर करनी है और डिटर्मिनेंट में आपने सभी एक्सरसाइजेस पढ़नी है, बट आपने 4.2 को स्किप कर देना है। जो आपको 4.2 जो है वो आपकी एक्सरसाइज डिपेंड करती है प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट, बट आपको प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट जो है वो सिलेबस में नहीं है। एंड आपका जो कैलकुलस है 35 मार्क्स का है, जिसमें आपको कंटिन्यूटी वगैरह पूरा पढ़ना है, सिर्फ 5.8 को स्किप करना है। उसमें आपको अगर मीन वैल्यू थ्योरम है वो सब कुछ आपने स्किप करना है। 5.8 एक्सरसाइज भी स्किप करनी है, इसके साथ जो भी थ्योरम्स हैं उनको भी स्किप करना है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में आपने जो भी है पढ़ना है, बट 6.3 यहाँ पर एक्सरसाइज को खत्म करो, 6.4 को भी मत पढ़ो, ये दोनों आपने नहीं पढ़नी है, दोनों आपको सिलेबस में नहीं है। इंटीग्रल में आपको यहाँ पर 7.8 को स्किप करना है और एप्लीकेशंस ऑफ इंटीग्रल को आपने सिर्फ 8.1 यहाँ पर जो एक्सरसाइज है उसको पढ़ना है। डिफरेंशियल इक्वेशन में पूरा पढ़ना है, सिर्फ 9.3 को आपने स्किप करना है। तो ये आपका कैलकुलस आ जाता है। वेक्टर अलजेब्रा और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री आपको 14 मार्क्स देंगी। तो वेक्टर अलजेब्रा ऑलमोस्ट पूरा पढ़ना है, थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में आपने पूरा पढ़ना है, बट आपको वहां पर जो टॉपिक है कोप्लानर ये आपके सिलेबस से डिलीट हो गया। कोप्लानर में आपको जो एक्सरसाइज 11.2 होगी ना, उसमें क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 9 होगा, या उसके बाद भी कोई और भी क्वेश्चन हुआ कोप्लानर के हिसाब से, वो पूरे आपने नहीं पढ़ने हैं क्योंकि कोप्लानर आपको सिलेबस में डिलीट है। ऐसी 5 मार्क्स का लीनियर प्रोग्रामिंग, तो इसका आपने पूरा पढ़ना है। सिर्फ जब एक्सरसाइज 12.2 पे आओगे तो वहाँ पे आपको ग्राफिकल मेथड यूज करना है और मैथमेटिकल यूज करना है। तो, तो मैथमेटिकल आपको डिलीट हो गया, आपने सिर्फ ग्राफिकल जो मेथड है वो सीखने जो भी आपको 12.2 एक्सरसाइज में आते हैं। फिर आपका प्रोबेबिलिटी में जहाँ पर 13.3 तक पूरा पढ़ना है, 13.1, 13.2, 13.3। जब 13.4 में आओगे वहाँ पर जो भी क्वेश्चन आपको मीन ऑफ रैंडम वेरिएबल के हिसाब से होगा वो पढ़ना है, जो क्वेश्चन आपको वेरिएंस ऑफ रैंडम वेरिएबल के हिसाब से होगा उसको स्किप करना है, बाकी आगे जो भी एक्सरसाइज होगी उसको भी स्किप करना है।
पढ़ना कहाँ से, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक मैथ पढ़ा ही नहीं है, समझ ही नहीं आ रही है, तो आप ईजी ईजी चैप्टर यूज़ करो। आप यहाँ पर कैलकुलस को स्किप कर सकते हो क्योंकि ये आपको टफ लगेगी, तो यहाँ पर आप कैलकुलस को छोड़ के बाकी सभी प्रिपेयर कर सकते हो। तो आप सभी कैसे प्रिपेयर करो, कहाँ से प्रिपेयर करो, जिन स्टूडेंट्स ने कैलकुलस पढ़ा है वो यहाँ पर स्टडी करें उसकी, जिनको समझ नहीं आ रहा वो स्किप कर दें। अब पढ़ना कहाँ से है, आप यहाँ पर एनसीईआरटी वाला जो है वजीता बैच, इसकी पूरी प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट, वहाँ से स्टडी कर सकते हो। बट थोड़ा बहुत देखना सिलेबस को कि कौन सी एक्सरसाइज डिलीट है वो आप नहीं पढ़ोगे। सेकंड आपका है CBS class videos one short video, वहाँ से भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। बट आपने सिलेबस का ध्यान देना है क्योंकि वो ओल्ड सिलेबस पर भी डिपेंड है, तो वहाँ वहाँ आपने थोड़ा ध्यान देना है केयरफुली कि डिलीटेड चैप्टर्स डिलीटेड एक्सरसाइज कौन कौन सी है। अरविंद अकेडमी से भी आप पढ़ सकते हो वन शॉर्ट वीडियो, बट ध्यान देना है जो भी हमारे सिलेबस में नहीं है टॉपिक्स उनको स्किप कर देना है। हाँ भाई, आप दो तीन चीज़ें यूज़ कर सकते हो। अगर आपने मैट्रिसेस प्रिपेयर किया, यहाँ ये भी यूज़ कर सकते हो मेथड कि प्रीवियस जो भी क्वेश्चन पेपर है उनमें देखा कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो क्वेश्चन आप प्रिपेयर कर सकते हो। एंड आप अगर आपके पास डाउन गैस पेपर है या किसी भी सर का गैस पेपर है, वो वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। अगर आप कैलकुलस में आना चाहते हो, अगर आप कैलकुलस के बिना बाकी भी पूरा सिलेबस कवर करोगे आप पास हो जाओगे। बट अगर आप कैलकुलस में आना भी चाहते हो तो आपने यहाँ पर देखना है। फॉर एग्जाम्पल आपने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स यहाँ पर ओपन किया, यहाँ आप देखो लास्ट जो भी क्वेश्चन पेपर है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, वहाँ से आप उन क्वेश्चन को प्रिपेयर करो। बट वहाँ पर यह ध्यान देना, अगर वो वाला कोई क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.3 या 6.4 से हुआ तो उनको स्किप कर देना, क्योंकि आपकी 6.3 6.4 सिलेबस में है ही नहीं। ऐसे ही आप इंटीग्रल में भी अगर आपको कोई क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन में पूछा गया है, अगर वो क्वेश्चन 7.8 एक्सरसाइज में है तो आप उसको स्किप कर देना। प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का सहारा लो, लास्ट टेन क्वेश्चन पेपर देखो, सेवन देखो, इन डाउन गैस पेपर देखो, बट साथ में डिलीटेड एक्सरसाइज भी देखो। यहाँ अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है जो डिलीटेड एक्सरसाइज है उसको आप छोड़ सकते हो। पेपर की बात करें, आपको मैथ का इस साल 80 मार्क्स का पेपर आएगा, जिसमें आपको 29 पास मार्क्स होंगे। पहले आपको 100 मार्क्स में से पेपर आता था जिसमें 36 आपके पास मार्क्स रहते थे, अब यहाँ पर 29 ही आपको पास मार्क्स हैं इस साल। तो Paper Pattern थोड़ा चेंज हुआ है। जैसे आपको सेक्शन ए में एमसीक्यूज टाइप या सिंपल डेफिनेशन वगैरह पूछी जाती है, टोटल टेन क्वेश्चन होते हैं, हर कोई क्वेश्चन वन मार्क्स का होता है। सेक्शन बी आपको टोटल टेन क्वेश्चन होते हैं, वेरी शॉर्ट, टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। सेक्शन सी आपको टोटल एट क्वेश्चन होते हैं, हर कोई क्वेश्चन आपको फोर मार्क्स का होता है। सेक्शन डी आपका ट्वेंटी नाइन से थर्टी वन तीन लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं, सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन होता है। जैसे आप सेक्शन ए देख सकते हैं, यहाँ आप सभी वन वन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, यहाँ पर आप इनको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर आपको मॉडल पेपर पे कोई ऐसा क्वेश्चन हुआ जो डिलीटेड चैप्टर या डिलीटेड एक्सरसाइज से हुआ, तो ये मत सीरियस लेना कि वही हम प्रिपेयर करें एग्जाम में भी आ जाएगा। तो यहाँ जो मॉडल पेपर है वहाँ पर डिलीटेड क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि मॉडल पेपर का मतलब होता है बच्चों को बताना कि कौन सी यहाँ पर सेक्शन है, कितने मार्क्स का आएगा, कैसे क्वेश्चन आएगा। सेक्शन बी आपको टू मार्क्स वाले क्वेश्चन होंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सेक्शन सी आपको फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन होंगे, ये भी आप देख सकते हैं। एंड सेक्शन डी में आपको सिर्फ तीन क्वेश्चन होंगे जो आपको सिक्स मार्क्स वाले होंगे। तो इस हिसाब से आपका Paper Pattern रहेगा। एंड जो मैंने आपको बोला, अगर आपने कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया, कैलकुलस को स्किप करके बाकी प्रिपेयर कर सकते हैं, तो वो भी आपका अच्छे तरीके से हो जाएगा। कहाँ से प्रिपेयर करना है वो भी मैंने आपको बता दिया।